इंदौर में हातोद का गुलावट कश्मीर की लोटस वैली के रूप में अपनी पहचान बना चुका है। जी हां, गुलावट इन दिनों सबसे आकर्षक पर्यटन स्थल बन चुका है। अब इसके विकास के लिए जिला प्रशासन ने तैयारियां शुरू कर दी है। देखिए खास रिपोर्ट।
एमपी अजब है, वाकई गजब है। शायद कम ही लोग जानते होंगे कि एमपी में भी एक लोटस वैली है जो खूबसूरती में कश्मीर को टक्कर दे रही है। ये लोटस वैली इंदौर से महज 25 किलोमीटर दूर गुलावट गांव में गुलजार है। ये मध्य प्रदेश की एकमात्र लोटस झील है जो सर्दियों में कमल के फूलों से भरी गुलाबी रंग से सजी हुई नजर आती है। इसे एशिया की सबसे बड़ी लोटस वैली कहा जा रहा है। देश का सबसे स्वच्छ शहर इंदौर अब अपनी नई पहचान बना रहा है। यहाँ की गुलावट लोटस वैली देश दुनिया के पर्यटकों के लिए सबसे पसंदीदा जगह बनती जा रही है। इंदौर शहर से करीब 25 किलोमीटर दूर गुलावट गांव में यशवंत सागर डैम के बैक वाटर से बनी प्राकृतिक झील में कई किलोमीटर तक आपको कमल के फूल ही फूल दिखाई देंगे। पूरी झील कमल के फूलों से गुलाबी नजर आती है। यहाँ का सनसेट कन्याकुमारी और गोवा जैसा ही है। यहाँ पर साउथ अफ्रीका और आसाम के जंगलों जैसे जंगल हैं। बड़े-बड़े बांस के पेड़ों के पीछे से जब सूर्य की किरणें दिखती हैं तो वो नज़ारा देखने लायक होता है। गुलावट गांव में जंगल के बीच बने इस तालाब को अब पर्यटन स्थल के रूप में निखारा जाएगा।
इंदौर ज़िले में पर्यटन की असीमित संभावनाएँ हैं। इन सभी को एक्सप्लोर करने के लिए और कमर्शियल एक्सप्लॉइट करने के लिए और स्थानीय लोगों को रोज़गार देने के उद्देश्य से इंदौर टूरिज़्म प्रमोशन काउंसिल के बैनर के तले हम लोग टूरिज़्म डेवलपमेंट के कॉम्प्रिहेंसिव प्लान कर रहे हैं। इसमें कुछ ऐसी साइट्स हैं जो नैसर्गिक नैसर्गिक सुंदरता वहाँ पे बहुत है और ऐसी बहुत ही यूनिक साइट्स हैं पूरे देश में। उसी श्रेणी में गुलावट भी है, जहाँ पे मैंग्रोव फॉरेस्ट के साथ साथ लाखों की संख्या में जब वहाँ पे कमल खिलते हैं। और अभी भी वो जो लोकल्स हैं उसमें बहुत ही प्रसिद्ध है, विशेषकर प्री वेडिंग शूट डेस्टिनेशन के रूप में काफ़ी लंबे समय से उभर रहा है।
तो उसके नैसर्गिक सुंदरता को कंजर्व करते हुए वहाँ पे हम और कौन-कौन सी पर्यटन की सुविधाओं को विकसित कर सकते हैं, इस दिशा में हम लोग काम कर रहे हैं। अभी आर्किटेक्ट के साथ हमारी जो प्लानिंग है उसमें एक स्काई वॉक बनाने का प्लान है, एक रूफटॉप रेस्टोरेंट बनाने का प्लान है और वहाँ पे जो स्थानीय लोग अपनी दुकान लगा रहे हैं और अपने कुछ स्थानीय उत्पाद बेचते हैं, उनको एक मार्केटिंग का प्लेटफॉर्म उपलब्ध कराने का प्रयास है। इसके अतिरिक्त क्योंकि ऑलरेडी वहाँ पे प्री वेडिंग शूट के लिए काफ़ी लोग आते हैं, काफ़ी कपल्स आ रहे हैं, तो उनको भी एक फ़ोटो शूट के लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिले, तो इन सभी चीज़ों का भी हम लोग प्लान कर रहे हैं। इसके अतिरिक्त जो बैक वाटर वहाँ पे आता है यशवंत सागर का, वहाँ पे वाटर और एडवेंचर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ करने का भी प्लान कर रहे हैं।
कश्मीर जैसी खूबसूरत वादियों वाली इस लोटस वैली को देखने दूर दराज से पर्यटक पहुँचते हैं। वो गंभीर नदी पर बनी इस झील की सैर करते हैं और कमल के फूलों की खूबसूरती नज़दीक से निहारते हैं। इस खूबसूरत झील के पास ही बांस का बागीचा है। बांसों की लंबाई बहुत ज़्यादा होने के कारण ये ऊपर से झुककर आपस में मिल गए हैं। इससे इनकी खूबसूरती और बढ़ जाती है। लोग लोटस वैली पर वीकेंड ट्रिप प्लान के साथ फोटोशूट और प्री वेडिंग शूट करने आते हैं। यहाँ घुड़सवारी, साइकिलिंग, खुले जीप की सवारी के साथ पेड़ों से बंधे आकर्षक झूलों का भी आनंद लेते हैं। 100 से 150 फीट ऊंचे बांस के पेड़ों की बनी गुफाएं खास तरह का आकर्षण पैदा करती हैं। तालाब में कमल के फूल खूबसूरती में चार चांद लगाते हैं। यह स्थापित हनुमान प्रतिमा और आकर्षक झूले मन को मोह लेते हैं। Bureau report, MP news, Indore.